कि लेट्स बिगिन तो आज अपने लोगा टॉपिक है पर्मुटेशन इस अलव स्टोरी है हम मैक्सिमम लोग सोच रहे होगे सरी कैसे कौन लिखता है कि इसका जवाब हों देता है अपने लोगों सब्सक्राइब क्वेशन आता है कि सर यह चप्टर करके फैदा क्या होगा तो इस चप्टर का जवाब देने की लिए में तरीका बनाया मालो पीश्णाम पेक लड़का लागो इस लाख में इन अफ्रिश्णाम का पाने यह यह पीश और मालो प्रतिक्षा आपके लिए पिकेंस बात को ध्यान से समझना तो साहर स्लॉंग कर दिदा अब एक क्लास है 50 55 56 चुडेंट्स का यह क्लास क्या प्रसे राउंड टेवल में बैठता है और सब तरह सीट्स है या फिर मालो कि एक बहुत बढ़ा हो एं अब पीश यह इंश्वर करना जाता है कि क्लास में कोई भी किसी भी अरिजमेंट में बैड़ यह पर उसके पास प है कि क्लास में कोई कहीं भी बैट जाए इतने सारे सीट्स है कोई कहीं भी बैठ जाया पर प्यूश और प्रतिक्षा आस पास ही पैड़े यह बात प्यूश इंशौर करना चालता है तो कितना अरेंजमेंट्स कितना पॉसिबिलिटीज है फिर से वाड को ध्यानते सुना ज तो इसका एंसर आप लोगो नहीं बताएगा अगर इंदी एंड तक आप लोग यह समझ गया पर्मुटेशन को तो यह शॉर यू आप लोगो यह कैल्पूलेट करना जाएगा कि शुफ्टी फोर सुरेंट सा और प्यूस को इंशार करना कि उसके बगल में प्रतिक्षा ही बै सबसे पहले अपर मुटेशन सिखना सबसे पहले पर्मुटेशन सिखना तो अपने को फंड़मेंटल प्रिंसिपल अफ कामटिंग समझना होगा अगर किसी को फंडिशन है तो चाप मत भूस अप समझ में आएगा फंडमेंटल फ्रिंसिपल ओफ काउंटिंग सरी ये प्रिंसिपल बोलता क्या है ये सब जी जरूरी अपने को पर्मुंटेशन समझने के लिए फंडमेंटल प्रिंसिपल फंटिंग ये बोलता है टीशन इन एक पैले डिफिनेशन लिफ लुश्क बाद इसांपल के तुरू सम करके मता था इशन इवेंट इप क्या अकर इन एम बेस एन नमबर फेस्ट क्या है एन इवेंट बी इवेंट भी ऐसा इवेंट है जो हमेशा इवेंट एक बाद होगा एन इवेंट बी अजय के मैं आप्र इवेंट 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 इस अँड़ एन वीड वेंगे आपे अंवी खोर्ड्रिय फ्यु इस तु तो बाद नमबर फुल और पेस एंवेश्ट अभी आप जो मलूँ आप बारो को सिर्फ यच्री लेवेंट पी जार्च बन्सरा कुमा प्रिए बी एक्जांपल के तुरू समझना आजाएगा, then total number of ways in which event A and event B can occur is equals to M into N. चलो बहुत एक्जांपल लेते हैं, जहांते सुनना एक्जांपल को, इसी को समझाने के लिए एक्जांपल ले रहा है, जहांते समझना, एक्जांपल से बहुत एजी हो जाएगा, चांपल के लिए, a die is cast, after which a die is cast after which a coin is cost, मतलब पहले आपने दाइटेगे हैं, और दाइको फिक जो डाई सो तने डाई रहे हैं, रुलराल है, जाई, सिंग रूदर एकश्ट अवड़ा, कास्ट, after which a die is cast, after which a coin is, अविश्च वाद लोगे कोई उचलते हैं आफ्टर विच अ कौई निश्ट फाइंड नॉटल नमबर आफ आउट कम्स किछना आउटकम्स पॉसिबल है जो अगर सिंप्री एम इन प्रें टॉन लाइब लगाए तो कैसे होगा यहां पे इवन टी कैने को अचाप अब अधर बीओ करिंगा स्थरे इमर्टी मतलब एक यहां आपर आइब इंकास्ट इवन एक कास्टिंक होगाल हां किना ओं पर दीघ किर तौसीं ओफॉईं इन भी क्या रॉसिंगों कोई है अब दॉप स्थों अब तरह सब्सक्राइब कितना तरीका सो सकता है अरे तौम अगड़ाइब करें तुम कितना उपकम इल सकता है भी आपर सिक्सक्षा कि देरा शेक्स पॉसिबिलिटीज वर्न तौव फिर प्रवाइब कर रहा है जिसमें वो जैर वीनु पॉस करता दोनों तरह एक होता यहां पे एक अंबाइस पाइन का बात करना है जिसमें दो आपकोंस पॉसिबल होता है यह तो अभी टोटल नुमर फॉसिबल और कम जापर तुम में डाई फेका और उसके बात क्या तो तो पॉसिबल और कम अपना फर्मिला की साफ से हो घया वंटर पॉसिबल आटकम अपने फर्मिला की हिसाप से हो गया 6 in to two is equals to 12 तुम लोगों को भी बात पुरा पुरा समझ में नहीं आया तुम लोगों को भी दिखाई पड़ी जा होगा कि यहां पर 12 एंसर तो ठीक है लेकिन इसका एक यह नो अंदर में क्या चल रहा हो देखते है चलो हम आप लोगों बताता है रियल में चल क्या रहे देखो अगर कोई पॉर सब्सक्राइब आरहा तो के पासThese इन शुटेव लें विगे लिए बाद आपके पास है रासफता है यह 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 सबता है त्रीक बाद है यह यह यहाद एए फूर के बाद अगे लिगे है यह यह ग्रेल समस्टी आपको बहुत एसिन हैं यह निट जाब शिक्स श सबसे पहला क्मिनेशन की हो सकता है वन आया और डाइ कास्ट किया वन आया और जब तॉस किया तो एड आया तो 1,H या हो सकता है 1,H या हो सकता है 2,H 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 similarly 3,H 3,H 4,H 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 एक हएड़ अपस्ट जिसको है व्यार थुट्ट आट सो इसको double गिल नहीं सो एक पर मैना की है कि वना और चाव् एड़े यह एक हो कम न तो वैसे करें बना थे लृटेंगा मुट्राइब था दौर रही दो तीज़ पाट चैनल्ट साथ यह इसका लोगिकल एक्षपनेशन है अब तुम लोग बात समझना यह तो एक छोटा से ग्जांपल था इसी निये हम ऐसे बाइफरकेट करके दिखा पाया अगर मांग लूँ कि यहीं पर कुछ ऐसा इवेंट दिया हुआ रहता की एम की पॉसिबिलिटी एंटी और एंटी व पॉस्टों अगली यह चलो किया रहे हैं इसको अडारा आफ अट इस ने अट इसको एक और प्रशन लेटे इक और विश्न अगर गे इक और पर्शन लेकिन ते अगर विश्न ने you are given you are given numbers 1 2 3 4 5 6 find the number of 3 digit question find the number of 3 digit or numbers find the number of 3 digit or numbers that can be made using the given digit given digit 1 say 6 using the given using the given digits when dollar cases repetition not allowed 113 repeat again about the bar again repeat new nations repetition not allowed number two repetition allowed गुलो ख्लीयर रहे हैं ठीक है सर अभी बात को ध्यानते समझना कैसे सब को साइल करना बड़ा ही इजी कुशिए है सबसे पहले सबसे पहले एक बार जो तरी डिए नंबर अपने को कंशक्र करना इंच है को यूज़ करके अपने कुछ करना है और नम्र्स ना अपने को अगर और नंबर तने है तुम क्या बोलर हो लोग लगना फास्ट में हो साथ हा वन या इन तीन तरीका को छोड़के तुम को तरीका सब्सक्राइब को तुमको गिले नहीं है तुम्हारा एंसरी में हो जाएगा और अपने को चाहिए क्या है और अब अपने को अगर और चीए तो अपने को यह पर वन थ्री या फाई भी लगाना होगा तो यह हम लिक सकता है कि यूनिस डिजित को भरने का तीम तरीका है क्या क्या तो वन क्या तो त्री या तो फाइप हां तो यूनिट्स डिजिट कैन भी फेल लिन थ्री वेंस ठीक है अभी बात को आगे देखते अब बात करते टेंस डिजिट का अब चीज लोगिकली सोचना यहां पे रिपिटिशन अलाओ नहीं है अगर रिपूटिशन अलाओ ऑम अने तुम यहाँ पर कोई भी एक नमबर जो यूश कि fifteen rou 14 आया तो यहां पर तुम 5 बाकी पास नमबर भिखते हुआ इस जगा को इन से कोई भी नंबर से बढ़ सकते है अब कर विक नंबर जो सिलेक्ट किया वह यह नहीं आ सकते है तो इधर पर ने किन बाकी पांस नंबर सकते हा वहां इस जगह को फाइव बर सकता है हम अभी हो वाला पार्ट दिखा रहा है पार्ट वां जहां रिपूटिशन अलाओ नहीं है 10s digit जो नुबर यहां पर यहां पर नहीं लगा सकते हैं तो चैने से दूप्शन तो आपका इलिमिनेटेड तो इसको कितना तरीका से भर सकते हैं फोरवेज में यस हंड्रेट डिजिट वाकि जो चार नंबर बचा उसी से बरना पड़ेगा तो हंड्रेट डिजिट जो चैने फिल्ट इन फोर वेज ठीक है अब आप लोको क्या बता यह था अगर इवेंट है फॉर्णमेटल प्रिंसिपल अपांटिंग में तो क्या हो जाएगा एम इंटु एंट वहां पर दू इवेंस थाइंप तीन इवेंट से तो एम इंटु एंटु एंटु पी या क अभी भी हम पर्मूटेशन सिखाया नहीं है यह सब सम्स भी आता है अंडर फंडमेटल प्रिंसिपल अव काउंटिंग जो पर्मूटेशन के अंदर पहला चीज अपने को सिखना अगर पर्मूटेशन समझना है टोटल त्री डिजिट और नमबर इसको बताया है था कि मल् यह रिपटीशन नहीं होगा ठीक है चलो अभी बात करते हैं जहार एकिशन अलाओ यह सब दक रिपेटीशन अलाओ ने अभी भी एकिशन चाहे अलाओ अभी भी तो और नमबर जो मरना है तो यह उनुआ दिजिट को तो तीम तरीका से तूंबर सकता है क्या तो वन लगा स तो आपसे सेम बात यूनिट डिजिट फिन कैन बी फिल्लिण सुस्ट्राइब लेकर अभी ध्यास अना यहां पे एक एर अगर रिपीरिटिशन लगाए तो यहां पे यहां पर तो तो तुम तो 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 यहां तो क्योंकि रिपीट कर सकता है तो यहां पर कोई भी भी 6 नंबर भर सकता है 1 से 6 की बीच का similarly 100 में भी 6 नंबर भर सकता है हा सर तो 10s digit can be filled in 6 ways yes or no same case 100s digit can be filled in 6 ways total number of outcomes total 3-digit odd numbers total 3-digit odd numbers कितना बन सकता है total 3-digit odd numbers बन सकता है 6 into 6 into 3 यानि कि 108 there can be 108 odd numbers right 1 से 6 की बीच का numbers को यूज करके जहां पर 1 से 6 की बीच का numbers को यूज करके जहां पर repetition of digits allowed है बोलो clear है तो चलो ठीक है अब अपने लोग चलता है permutation की तरस उसके पहले किक टव में जो आपको समझाने है अपने चलने से पहले एक टॉम समझना यह टॉम है और मैं अप्र्टोरियल क्या है क्हुंभ दिखा हुआ है कि अब्षाल्ट अमardağ इस्का मतलब क्या ओता है 1 तो जो में टिप्ला1 करती करते ०्रूंग कि कि यह पिलिए फैक मतलब फैक्टरियल मतलब यह ओता है कि हाँ समझाए है जहाँ पर आगे हों पर रुप जाओ यह अधियर नहीं है तो फैक्टोरियल का वन फैक्टोरियल में तो वन ही है अच्छा तो सब्सक्राइब क्यों जाल रखने एघो शंद करता दो आप जाले वान अथ ज्य को क्या है अभी देखो सम्झाने आ पौशिश करता है समझना क्या संदुत आशा से इा ड्यान दृ़ा अब जब आप four टोर्ड में जेना क्या हुआ वह इसए five अदिया वैसे औरगा फ़ांग से अगर हम इसमें से 5 डिवाइड कर दें तो क्या बन जाएगा ये क्या है 4 इंटु 3 इंटु 2 इंटु 1 जो कि क्या है 4 फेक्टोरियल येस और नो हाँ सर बात तो सही है तो अभी ध्यानते समझना हुआ हम यहां पे 4 फेक्टोरियल को लिख सकता है 5 फेक्टोरियल by 5 अभी एक इस पूरा चीट से 3 इवाइड कर दो तो फेक्टोरियल आ जाता है तो ये क्या है तो अरे टूबार तो वैसे ही ये क्या होगा वन फेक्टोरियल वाइड वन वन फेक्टोरियल क्या होता है वन वन वाइड वन इसी लिए जिरो फेक्टोरियल वन होता है जिरो फेक्टोरियल वन होता है जिरो फेक्टोरियल जिरो नहीं होता है प्लीज ध्यान रपना इस बात कर ठीक है अभी लेकिन नेक्स्ट कंसेप्ट है पर्मुटेशन का हम आप लोगों क्या बताया था प्रतिक्षा और प्यूश का एक्जामपल लेके टोटल नंबर अफ अरेंजमेंट्स इट इंडिकेंट्स पॉसिबल इधर भी इन डेफिनेशन लिखरा के वल लेकिन उसके बाद जब इजमपल लेगा तो आपलों को चीज़ कियर हो जाएगा इट इंडिकेंट्स द पॉसिबल नंबर अफ अरेंजमेंट्स that can be made that can be made out of a given number of elements when all of them are taken or some out of all are taken हमको मालूब कि समझ में नहीं है इसले एक्साम्पल देगा प्रेले ये कॉपी चो करो अभी समझना example माननो we have been given we have been given इसी की तरूम आपलो को बहुत सरा annotations भी जाएगा ठीक है we have been given we have been given A, B or C three letters how many arrangements can be made using using these letters using this letters taken number one two at a time number two three at a time अभी समझना इसको करने का दो तरीका एक तरीका है जहां पे अपने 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 पास permutation का knowledge नहीं है अपने खाली hit and try करेगा no permutation knowledge gradually आप लोग रिलाइस करोगे कि अपने लोगो यही तरीका अप्लाइक करना है अपने पर पहले देखू यहां पर permutation का knowledge चाहिए अभी समझना no permutation knowledge से कैसे करेगा टिकन टू अटर टाइप मतलब A B और C में दो दो लेटर एक एक बार में लेना है वो लोगो कितना तरीका से आपस में अरेंज कर सकता है चलो देखता है कि देखो एक ठो तो A B कर सकता है एक लिख सकता है B C एक लिख सकता है A C अब इनी को उल्टा करके पर तो लिख सकता है मतलब B पहले A बाग में C पहले B बाग में C पहले A बाग में तो टटल कितना वेज हो गया 6 6 वेज ठीक है टेकन ठीक है टाइम मतलब तीनों को A B C को आपस में कितना तरीका से रिंज कर सकता है जब एक साथ ले चलो देखता है A B C A C B C A B B C A B A C और एक और हो सकता है C B A इसको छोड़के तुम आपको यह अरेज्मेंट करके बता लो करे नहीं सकेगा तो टोटल कितना हुआ सर यह बात तो ठीक है अब तुम लोगे बात बताओ इधर तो यह कर लिया मांदो तुमको 24 लेटर्स दिया हो रहता और तुमको दिया हो रहता तेकिन टेकिन 10 अट टाइम या टिकिन 12 अट टाइम तुम इस तरह सरेंज करके कर पाता क्या बावला हो जाता कभी नहीं कर पाता समझा तो अभी permutation का knowledge देता है समझना permutation को represent कैसे किया जाता है ऐसे एन पी आर एन का मतलब होता है total number of elements जो हमको दिया हुआ है out of a given number of elements given कितना है 3 है ना तो यहां पे अपने लोग का N हो गया 3 taken are at a time taken जो यहां पे लिखा हुआ when all of them are taken और some are taken यह जो पहला वाला case है 2 उसमें तो सम आ टेके ना 3 दिया हुए और उसमें से 2 टेक कर रहा है तो वह आर हो गया 2 अब सर इसको इसका formula क्या पहले NPR का formula है N factorial by N minus R factorial mind you आपनों को बता हुआ factorial का concept तो आप बस यही चीज़ लगाना है 3 P2 equals to 3 factorial by 3 minus 2 factorial जाने की अब 3 factorial हमा को क्या बता है था 1 तक जाना है by 3 minus 2 जाने की 1 factorial वो तो वनी होता है 6 by 1 equal to 6 answer semi आयगा answer same है और 2nd 2nd वेला केस 3 at a time are taken 3 at a time are taken तो अब यहां पे N3 यह लिकिन आर भी 3 यह तो बंगया 3 P3 जाने की 3 factorial by 3 minus 3 factorial by 3 minus 3 factorial जाने की 3 into 2 into 1 by 0 factorial 0 factorial क्या होता है 0 1 बताया दार 6 by 1 जाने की 6 ways आया समय यह है logic permutations का बहुत सरा से हमें बहुत वराइटी और बहुत इंटरेस्टिंग है बाले इंटिसको तो को पीकरोग